नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं मैं आप सभी का आपके अपने YouTube channel Kuchaman online classes में। दोस्तों आज हम देखने जा रहे हैं राजस्थान के इतिहास से संबंधित महत्वपूर्ण 60 प्रश्न। आज के वीडियो के अंदर हम जो क्वेश्चन देखेंगे उनकी संख्या तो रहेगी 60 दोस्तों, और सभी के सभी जो क्वेश्चन रहेंगे वो राजस्थान इतिहास से संबंधित रहेंगे दोस्तों। दूसरी बात करें तो दोस्तों ये हमारा पार्ट है वो है जीके 7777, जो क्विज के जो प्रश्नों की हमारी सीरीज चल रही थी उसी का दोस्तों ये भाग है। तो दोस्तों जल्दी से एक बार जो भी साथी अभी लाइव है वो शेयर करें, वीडियो को लाइक करें और नए साथी चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। बहुत मजा आने वाला है दोस्तों आज के वीडियो में, इसलिए आप अंत तक मेरे साथ बने रहे। चलते हैं पहले क्वेश्चन की ओर। पहला क्वेश्चन है दोस्तों, सारंगपुर विजय के उपलक्ष्य में कुंभा ने कुशाल माता का मंदिर भीलवाड़ा के किस स्थान पर बनवाया? मांडलगढ़, शाहपुरा, बिगोद, बदनौर। तो दोस्तों सारंगपुर विजय के बाद में कुंभा ने कुशाल माता का मंदिर बनाया था भीलवाड़ा में, वो किस जगह बनवाया था? जल्दी से आप कमेंट करके बताइए दोस्तों। क्वेश्चन नंबर एक आपकी स्क्रीन पे। बहुत अच्छा दोस्तों, सही रहेगा आपका यहां पर option number चार Mandalgarh, option number चार आपका यहां पर सही रहेगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर दो की ओर। दो नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, चित्तौड़ का दूसरा साका किस शासक के समय हुआ था? रतन सिंह, विक्रमादित्य, बनवीर, उदय सिंह। जल्दी से आप अपना राइट आंसर है वो कमेंट करके बताइए दोस्तों। कड़ी से कड़ी जोड़ते जाओ तो जंजीर बनती है, कड़ी से कड़ी जोड़ते जाते हैं तो जंजीर बन जाती है, मेहनत पे मेहनत करो तो तकदीर बन जाती है। इसलिए दोस्तों आप मेहनत पे मेहनत करो और सभी साथी शेयर करके कड़ी से कड़ी जोड़ो, जिससे राजस्थान के सभी जो प्रतियोगी छात्र है उनके पास इस चैनल की लिंक पहुंचे, वो हमारे साथ आए और एक जंजीर बन जाए दोस्तों ये। तो दोस्तों चित्तौड़ का दूसरा शाखा है वो किस शासक के समय हुआ था? विक्रमादित्य। ऑप्शन नंबर दो आपका यहां पर क्या रहेगा? सही रहेगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर तीन की ओर। तीन नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, किस इतिहासकार ने कहा कि सांगा और प्रताप के बीच उदय सिंह नहीं होता तो मेवाड़ के इतिहास के पन्ने और अधिक उज्जवल होते? बहुत अच्छा क्वेश्चन दोस्तों, सांगा और प्रताप के बीच उदय सिंह नहीं होता तो मेवाड़ के इतिहास के पन्ने और अधिक उज्जवल होते। किस इतिहासकार ने कहा था? कर्नल टोड ने, गौरीशंकर ओझा ने, फरिश्ता ने, बदायूनी ने। तो जल्दी से आप कमेंट करके बताइए किसने कहा था। बहुत अच्छा दोस्तों, कर्नल टोड ने कहा था। ऑप्शन एक नंबर आपका सही रहेगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर चार की ओर। चार नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, अकबर ने हल्दी घाटी युद्ध की व्यूह रचना किस दुर्ग से रची थी?
मैगजीन दुर्ग से, लाल किला से, मांडलगढ़ से, आगरा के किले से। तो जो हल्दी घाटी का युद्ध हुआ था उसकी व्यूह रचना अकबर ने किस दुर्ग से रची थी? जल्दी से क्वेश्चन नंबर चार का कमेंट करके बताइए दोस्तों आंसर। बहुत अच्छा दोस्तों, सही है आपका मैगजीन दुर्ग। ऑप्शन नंबर एक आपका यहां पर क्या रहेगा? सही रहेगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर पांच की ओर। पांच नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, मुगल दरबार में उपस्थित होने वाला प्रथम मेवाड़ी राजकुमार था? करण सिंह, जगत सिंह, अमर सिंह, राज सिंह। तो मुगल दरबार में उपस्थित होने वाला प्रथम मेवाड़ी राजकुमार कौन सा था? जल्दी से कमेंट कर दे सभी साथी। बहुत अच्छा दोस्तों, सही है। कौन था? करण सिंह। ऑप्शन नंबर एक आपका सही रहेगा। दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एक एक क्वेश्चन को आप आसानी के साथ देखें, पढ़ें, समझें, कमेंट करें और दिमाग के अंदर सेट कर ले दोस्तों हर एक क्वेश्चन को। चलते हैं क्वेश्चन नंबर छह की ओर। सत्रह में भारत पर नादिर शाह के आक्रमण के समय मेवाड़ के शासक थे भीम सिंह, जगत सिंह द्वितीय, संग्राम सिंह, अमर सिंह द्वितीय। तो सत्रह में भारत पर जब नादिर शाह ने आक्रमण किया था उस समय मेवाड़ का शासक कौन था? जल्दी से कमेंट कर दे आप सभी साथी। बहुत अच्छा दोस्तों, सही है आपका ऑप्शन नंबर दो, जगत सिंह द्वितीय। जगत सिंह द्वितीय थे दोस्तों। चलते हैं क्वेश्चन नंबर सात की ओर। सात नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, किस महाराणा के समय मेवाड़ में राजपूताना में मराठों द्वारा सर्वप्रथम चौथ व सरदेशमुखी की वसूली की गई थी दोस्तों? जल्दी से कमेंट करके बता दो दोस्तों, बहुत सिंपल क्वेश्चन है ये दोस्तों। मेवाड़ और राजपूताना में मराठाओं द्वारा सर्वप्रथम चौथ व सरदेशमुखी की वसूली की गई थी। बहुत अच्छा दोस्तों, कौन था महाराणा? जगत सिंह द्वितीय। ऑप्शन नंबर एक आपका सही रहेगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर आठ की ओर। मेवाड़ के अंग्रेजों से संधि करने वाले शासक थे, कौन से शासक थे जिन्होंने अंग्रेजों से संधि की थी मेवाड़ के? शंभू सिंह, भीम सिंह, जय सिंह, स्वरूप सिंह। जल्दी से बताइए दोस्तों, मेवाड़ का कौन सा शासक था जिसने अंग्रेजों से संधि की थी? सही है, बहुत अच्छा दोस्तों, सही है भीम सिंह। ऑप्शन नंबर दो आपका सही रहेगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर नौ की ओर। नौ नंबर क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, 1841 में मेवाड़ के किस महाराणा के समय मेवाड़ भील कोर का गठन किया गया था? सरदार सिंह, शंभू सिंह, स्वरूप सिंह, सजन सिंह। तो 1841 के अंदर कौन था मेवाड़ का महाराणा जिस समय मेवाड़ भील कोर की स्थापना या गठन किया गया था?
बहुत अच्छा दोस्तों, सही है आपका सरदार सिंह। कौन था महाराणा? सरदार सिंह था दोस्तों। चलते हैं क्वेश्चन नंबर दस की ओर। दस नंबर क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय मेवाड़ के महाराणा थे। बात हो रही है अठारह सौ सत्तावन की, तो दोस्तों अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति हुई थी उस क्रांति के समय मेवाड़ का महाराणा कौन था? जल्दी से कमेंट करके बताइए दोस्तों। स्वरूप सिंह थे, शंभू सिंह थे, भीम सिंह थे या सज्जन सिंह थे? सही है, बहुत अच्छा दोस्तों, स्वरूप सिंह, ऑप्शन ए आपका सही रहेगा दोस्तों। चलते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह की ओर। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, किस मेवाड़ महाराणा को रिपिन के समय ब्रिटिश सरकार ने grand commander of the star of India उपाधि प्रदान की गई? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत कम जगह आपको ये क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। शंभू सिंह था, स्वरूप सिंह था, फतेह सिंह था या सज्जन सिंह था? जल्दी से कमेंट करके बताइए दोस्तों क्वेश्चन नंबर ग्यारह का। बहुत अच्छा दोस्तों, सही रहेगा आपका ऑप्शन नंबर दो स्वरूप सिंह। चलते हैं क्वेश्चन नंबर बारह की ओर। बिजली गिरने से क्षतिग्रस्त विजय स्तंभ का जीर्णोद्धार करवाने वाले मेवाड़ के शासक थे स्वरूप सिंह, भीम सिंह, फतेह सिंह, सज्जन सिंह। तो दोस्तों बिजली गिरी थी, बिजली गिरने की वजह से जो हमारा विजय स्तंभ था वो क्या हो गया था, टूट फूट गया था। उसका वापस निर्माण कार्य, उसका जीर्णोद्धार किस मेवाड़ शासक ने करवाया था? बहुत अच्छा दोस्तों, स्वरूप सिंह ने। ऑप्शन ए आपका सही रहेगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह की ओर। राजपूताना में वैवाहिक समस्याओं के निराकरण के लिए सज्जन सिंह के समय किस वर्ष देश हितैषिणी सभा का गठन किया गया? दो जुलाई अठारह सौ सतहत्तर, दो जुलाई अठारह सौ सत्तासी, दो जुलाई अठारह सौ अट्ठासी, दो जुलाई अठारह सौ छिहत्तर। तो जल्दी से कमेंट कर दे क्वेश्चन नंबर चौदह सॉरी तेरह का। देश हितैषिणी सभा का गठन कब किया गया था? सही है दोस्तों, दो जुलाई अठारह सौ सत्तासी को देश हितैषिणी सभा का गठन किया गया था। चलते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह की ओर। किस मेवाड़ महाराजा को केसरी सिंह ने चेतावनी रा चुंगटिया के माध्यम से दिल्ली दरबार में जाने से रोका था? फतेह सिंह, शंभू सिंह, सज्जन सिंह, भूपाल सिंह। जल्दी से बता दो दोस्तों, केसरी सिंह ने चेतावनी रा चुंगटिया माध्यम से किस मेवाड़ महाराणा को दिल्ली दरबार में जाने से रोका था?
बहुत अच्छा दोस्तों, सही है। किसको रोका था? फतेह सिंह को। ऑप्शन एक नंबर आपका सही रहेगा। चल तो दोस्तों देखते हैं पंद्रह नंबर क्वेश्चन। पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, राजस्थान के एकीकरण के समय शासक थे। तो दोस्तों यहां पर बात हो रही है मेवाड़ की। तो मेवाड़ में राजस्थान का जब एकीकरण हो रहा था उस समय शासक कौन था? फतेह सिंह था, भूपाल सिंह था, शंभू सिंह था या भीम सिंह था? जल्दी से आप कमेंट करके बताइए, मेवाड़ के जब राजस्थान एकीकरण हो रहा था उस समय मेवाड़ का शासक कौन था? बहुत अच्छा दोस्तों, कौन था? भूपाल सिंह था दोस्तों। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 16 की ओर। 16 नंबर क्वेश्चन है, किस दुर्ग के बारे में अबुल फजल ने कहा कि यह दुर्ग इतनी बुलंदी पर बना हुआ है कि नीचे से ऊपर देखने पर सिर की पगड़ी गिर जाती है? कुंभलगढ़ के बारे में, चित्तौड़गढ़ के बारे में, रणथंभौर के बारे में, स्वर्णगिरी दुर्ग के बारे में। तो किस दुर्ग के बारे में कहा था? जल्दी से कमेंट करके बता दें दोस्तों। सही है आपका दोस्तों, कुंभलगढ़ दुर्ग के बारे में। किस दुर्ग के बारे में कहा था? कुंभलगढ़ दुर्ग के बारे में कहा था। चलते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह की ओर। कुंभा द्वारा विजय स्तंभ का निर्माण करवाया गया चौदह सौ तैंतीस से सैंतीस में, चौदह सौ चालीस में अड़तालीस तक, चौदह सौ सैंतीस से चालीस तक, चौदह सौ इक्यावन से साठ तक। तो कब करवाया गया था विजय स्तंभ का निर्माण महाराणा महाराणा कुंभा के द्वारा? जल्दी से सत्रह नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर कमेंट कीजिए दोस्तों। बहुत अच्छा दोस्तों, सही है आपका। तो दोस्तों बात हो रही है विजय स्तंभ की। तो विजय स्तंभ का निर्माण करवाया गया था चौदह सौ चालीस से चौदह सौ अड़तालीस तक। चलते हैं क्वेश्चन नंबर अट्ठारह की ओर। कुंभा द्वारा रचित ग्रंथ नहीं है। संगीतराज, संगीत सार, संगीत मीमांसा, संगीत सागर। तो कुंभा द्वारा रचित ग्रंथ कौन सा नहीं है इनमें से? जल्दी से कमेंट करके बता दो दोस्तों। यहां पर बात हो रही है कि कुंभा द्वारा रचित ग्रंथ कौन सा नहीं है। बहुत अच्छा दोस्तों, कौन सा नहीं है? संगीत सागर। ऑप्शन नंबर चार आपका सही रहेगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर उन्नीस की ओर। उन्नीस नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, मेवाड़ चित्र शैली का सबसे बड़ा चित्र सुपासनम चरियम किसके समय में रचित है? लाखा, लाख, कुंभा, मोकल या जगत सिंह। तो मेवाड़ चित्र शैली का सबसे बड़ा चित्र है जिसका नाम है सुपासनम चरियम। याद करना है दोस्तों, ये नाम भी पूछा जाने वाला है, इंपॉर्टेंट चीज है, ये नाम भी याद करना है। तो ये किसके समय रचित है दोस्तों? ये रचित है मोकल के समय। ऑप्शन नंबर तीन आपका सही रहेगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर बीस की ओर। हिंदू पथ कहा जाता है कुंभा को, सांगा को, प्रताप को, कालभोज को। किसको कहा जाता है हिंदू पथ? जल्दी से बताइए दोस्तों, हिंदू पथ किसको कहा जाता है? बहुत अच्छा दोस्तों, किसको कहा जाता है? सांगा को हिंदू पथ कहा जाता है। चलते हैं इक्कीस नंबर क्वेश्चन की ओर।
21 नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, बाड़ी का युद्ध लड़ा गया था, कब लड़ा गया था दोस्तों? बाड़ी का युद्ध है वो किन किन के मध्य लड़ा गया था? तो सांगा व इब्राहिम लोदी के मध्य, सांगा व सिकंदर लोदी के मध्य, सांगा व बाबर के मध्य, सांगा व महमूद बेगड़ा के मध्य। किसके मध्य लड़ा गया था बाड़ी का युद्ध? जल्दी से कमेंट करके बता दे सभी साथी इक्कीस नंबर क्वेश्चन का। बहुत अच्छा दोस्तों, सही है आपका, सांगा व इब्राहिम लोदी के मध्य लड़ा गया था। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 22 की ओर। 22 नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, पंजाब के दौलत खां व इब्राहिम लोदी के चाचा आलम खां के साथ मेवाड़ की ओर से बाबर को भारत पर आक्रमण करने के लिए निमंत्रण देने वाला था। सलहदी तंवर, नागौर का खानजादा, मुस्तफा अली, उस्ताद अली। कौन था दोस्तों? पंजाब के दौलत खां और इब्राहिम लोदी के चाचा आलम खां के साथ तीसरा मेवाड़ की ओर से बाबर को भारत का, भारत पर आक्रमण करने के लिए निमंत्रण देने वाला कौन था? बहुत अच्छा दोस्तों, सही है आपका सलहदी तंवर। इंपॉर्टेंट चीज है दोस्तों ये चिन्ह, एक तो दौलत खां, एक आलम खां और एक सलहदी तंवर, इन तीनों के नाम आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट चीजें हैं दोस्तों। चलते हैं क्वेश्चन नंबर तेईस की ओर। राणा सांगा की छतरी बनी हुई है बसवा दौसा, मांडलगढ़ भीलवाड़ा, कालपी उत्तर प्रदेश, रणथंभौर सवाई माधोपुर। तो राणा सांगा की छतरी कहां बनी हुई है? जल्दी से कमेंट करके बता दे, सभी को पता होना चाहिए ये क्वेश्चन। तेईस नंबर क्वेश्चन है हमारा। बहुत अच्छा दोस्तों, सही है, राणा सांगा की छतरी बनी हुई है मांडलगढ़ भीलवाड़ा में। ऑप्शन नंबर दो आपका सही रहेगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर चौबीस की ओर। खानवा के युद्ध में राणा सांगा के राजचिन्ह व मुकुट धारण किए थे। जाला अज्जा ने, जाला बिद्दा ने, मालदेव ने, मेदिनी राय ने। तो जो खानवा का युद्ध हुआ था उसके अंदर राणा सांगा के जो राजचिन्ह थे, जो मुकुट था, वो किसने धारण किया था? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, very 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 important question है, ध्यान से देख ले इसको और ध्यान से रट ले। सही रहेगा ऑप्शन नंबर एक, जाला अज्जा ने। किसने धारण किए थे? जाला अज्जा ने। चलते हैं क्वेश्चन नंबर पच्चीस की ओर। किस इतिहासकार ने कहा है क्या यह अच्छा नहीं होता राणा विक्रमादित्य मेवाड़ कुल में पैदा न हुआ होता? दोस्तों ये एक लाइन है, किस इतिहासकार ने कही है? क्या ये अच्छा नहीं होता राणा विक्रमादित्य मेवाड़ कुल में पैदा न हुआ होता? फरिश्ता ने, कर्नल टोड ने, बदायूनी ने, गौरीशंकर ओझा ने, गौरीशंकर ओझा ने। तो किसने कही थी दोस्तों ये एक जो आपके सामने लाइन है, एक बात है, ये किसने कही थी दोस्तों? कथन किसने कहा था ये?
बहुत अच्छा दोस्तों, कर्नल टोड ने। ऑप्शन नंबर दो आपका सही रहेगा दोस्तों। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 26 की ओर। युवराज उदय सिंह को बचाने वाली धाय थी, धायमा कौन सी थी दोस्तों? वो गोरा धाय, पन्ना धाय, नोजव धाय, आशा धाय। जल्दी से, सभी को पता है इस क्वेश्चन का, तो मेरे को पता है। उदय सिंह को बचाने वाली कौन सी धाय थी दोस्तों? बहुत अच्छा दोस्तों, पन्ना धाय। ऑप्शन नंबर दो आपका सही रहेगा दोस्तों। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 27 की ओर। हरमाड़ा का युद्ध लड़ा गया उदय सिंह व हाजी खां के मध्य, इल्तुतमिश व जैत्र सिंह के मध्य, राज सिंह व औरंगजेब के मध्य, अमर सिंह व महावत खां के मध्य। तो हरमाड़ा का युद्ध है वो किनके मध्य लड़ा गया था? जल्दी से बताइए सभी साथी। बहुत अच्छा दोस्तों, उदय सिंह व हाजी खां के मध्य हरमाड़ा का युद्ध लड़ा गया था दोस्तों। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 28 की ओर। 28 नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, विजय कटकातु की उपाधि धारण करने वाला शासक था अमर सिंह, उदय सिंह, राज सिंह, समर सिंह। विजय कटकातु कातु की उपाधि धारण करने वाला शासक कौन सा था? 28 नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, जल्दी से आप कमेंट करके बताइए दोस्तों। बहुत अच्छा दोस्तों, विजय कटकातु की उपाधि धारण करने वाला शासक था राज सिंह। ऑप्शन नंबर तीन आपका सही रहेगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर उनतीस की ओर। उनतीस नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, वेदनाथ का मंदिर व वेदनाथ प्रस्तुति का निर्माण करवाया था संग्राम सिंह द्वितीय ने, अमर सिंह द्वितीय ने, जगत सिंह प्रथम ने, जगत सिंह द्वितीय ने। तो वेदनाथ का मंदिर है वह वेदनाथ प्रस्तुति का निर्माण किसने करवाया था दोस्तों? जल्दी से आप अपना राइट आंसर है वो कमेंट करके बताइए। बहुत अच्छा दोस्तों, संग्राम सिंह द्वितीय ने निर्माण करवाया था। चलते हैं क्वेश्चन नंबर तीस की ओर। तीस नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, देबारी समझौते में शामिल मेवाड़ के शासक थे। जो देबारी समझौता हुआ था उसके अंदर कौन सा मेवाड़ का शासक शामिल हुआ था? अमर सिंह प्रथम, अमर सिंह द्वितीय, जगत सिंह प्रथम, जगत सिंह द्वितीय। तो इनमें से कौन शामिल हुआ था? जल्दी से कमेंट करके बता दे सभी साथी। बहुत अच्छा दोस्तों, सही है आपका, अमर सिंह द्वितीय शामिल हुआ था। ऑप्शन नंबर दो आपका यहां पर सही रहेगा। चलते हैं इकतीस नंबर क्वेश्चन की ओर। देसी रजवाड़ू की प्रजा के आंदोलन को सक्रिय समर्थन देने का प्रस्ताव कांग्रेस ने पारित किया था। उनतीस सौ उनतीस में लाहौर अधिवेशन में, उनतीस सौ छत्तीस में कराची अधिवेशन में, उनतीस उन्नीस सौ अड़तीस हरिपुरा अधिवेशन में, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो किसमें? उन्नीस सौ उनतीस, उन्नीस सौ छत्तीस या उन्नीस सौ अड़तीस, किस अधिवेशन के अंदर देसी रजवाड़ों की प्रजा के आंदोलन को सक्रिय समर्थन देने का प्रस्ताव कांग्रेस ने पारित किया था? बहुत अच्छा दोस्तों, सही है आपका 1938 में हरिपुरा अधिवेशन में। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 32 की ओर। टोडगढ़ को राजस्थान में विलय कब किया गया? 1948 में, 1950 में, उन्नीस सौ उनपचास में, 1956 में। तो बात हो रही है टोडगढ़ की, कब किया गया था टोडगढ़ का राजस्थान में विलय? जल्दी से कमेंट करके बता दे सभी साथी। बहुत अच्छा दोस्तों, 1956 में, ऑप्शन डी आपका यहां पर सही रहेगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 33 की ओर। कौन राज्य पुनर्गठन आयोग से संबंधित नहीं थे? फैजल अली, हृदयनाथ कुंजर, सरदार पनीकर, वेंकटाचार्य। तो राज्य पुनर्गठन आयोग से इनमें से संबंधित कौन नहीं है? 33 नंबर क्वेश्चन का जल्दी से कमेंट करके बताइए दोस्तों, कौन नहीं है राज्य पुनर्गठन आयोग से संबंधित इनमें से? बहुत अच्छा दोस्तों, सही है आपका 33 नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन डी वेंकटाचार्य। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 34 की ओर। राजस्थान विधानसभा के लिए प्रथम आम चुनावों में कांग्रेस के बाद जिस राजनीतिक दल को द्वितीय स्थान प्राप्त हुआ वह था, यह कल भी हमारी क्विज में क्वेश्चन था दोस्तों। भारतीय जनसंघ, भारतीय जनता पार्टी, रामराज्य परिषद, हिंदू महासभा। सभी का राइट आंसर होना चाहिए इस क्वेश्चन का। मैं देख रहा हूं एक एक का कमेंट। और दोस्तों क्वेश्चन हो चुके हैं आधे से ऊपर, तो एक बार जिन साथियों ने अभी तक लाइक और शेयर नहीं किया है वो जल्दी से लाइक और शेयर जरूर कर दे दोस्तों। राइट आंसर आपका रहेगा 34 का, वो रहेगा ऑप्शन सी राम राज्य परिषद। चलते हैं 35 नंबर क्वेश्चन की ओर। 35 नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, 35 नवंबर 1941 ईस्वी में, सॉरी नवंबर 1941 में मेवाड़ प्रजामंडल के प्रथम अधिवेशन का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया? आचार्य कृपलानी, विजय लक्ष्मी पंडित, माणिक्यलाल वर्मा, बलवंत सिंह मेहता। तो किनके द्वारा मेवाड़ प्रजामंडल के प्रथम अधिवेशन का उद्घाटन किया गया था दोस्तों? बहुत अच्छा दोस्तों, आचार्य कृपलानी के द्वारा किया गया था। चलते हैं 36 नंबर क्वेश्चन की ओर। 36 नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, स्वामी दयानंद सरस्वती ने उदयपुर में जिस संस्था की स्थापना की वह है आर्य समाज, परोपकारिणी सभा, इजलास सभा, रामकृष्ण मिशन। जल्दी से 36 नंबर क्वेश्चन का कमेंट करके बताइए दोस्तों।
दयानंद सरस्वती ने उदयपुर में किस संस्था की स्थापना की थी? जल्दी से बता दे सभी साथी। बहुत अच्छा दोस्तों, परोपकारिणी सभा, ऑप्शन नंबर दो आपका सही रहेगा। चलते हैं सैंतीस नंबर क्वेश्चन की ओर। राजपूताना मध्य भारत सभा की स्थापना किस वर्ष हुई? राजपूताना मध्य भारत भारत सभा की स्थापना किस वर्ष हुई थी? सैंतीस नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, जल्दी से कमेंट कर दे दोस्तों। बहुत अच्छा दोस्तों, 1918 में, ऑप्शन नंबर दो आपका सही रहेगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर अड़तीस की ओर। 19वीं सदी में राजपूताना समाचार नामक साप्ताहिक पत्र हिंदी व उर्दू में किसके द्वारा संपादित किया जाता था? ललित नारायण द्वारा, कन्हैया लाल द्वारा, हनुमान सिंह द्वारा, बख्शी लक्ष्मण दास द्वारा। जल्दी से कमेंट करके बताइए, राजपूताना समाचार है वो हिंदी व उर्दू में किसके द्वारा सब संपादित किया जाता था? बहुत अच्छा दोस्तों, कन्हैया लाल द्वारा, ऑप्शन नंबर दो, ऑप्शन नंबर बी आपका सही रहेगा। चलते हैं उनचालीस नंबर क्वेश्चन की ओर। स्वतंत्रता पूर्व राजस्थान का निम्नलिखित में से कौन सा समाचार पत्र आर्य समाजी विचारधारा का संवर्धक नहीं था? देश हितैषी, जनहितकारक, परोपकार, राजपूताना गजट। जल्दी से बता दें, उनचालीस नंबर क्वेश्चन सामने आंसर दिखाई दे रहा है दोस्तों इसका, तो सही है आपका राजपूताना गजट, ऑप्शन डी है वो आपका यहां पर क्या रहेगा, सही रहेगा। चलते हैं चालीस नंबर क्वेश्चन की ओर। निम्नलिखित में से सर्वप्रथम किसने राजस्थान के राजसी शासक वर्ग के लिए प्रत्यक्ष शिक्षा संस्थान की आवश्यकता पर बल दिया था? कर्नल लोच ने, लॉर्ड लेस डाउन ने, कैप्टन वाल्टर ने, लॉर्ड मेयो ने। तो राजस्थान के राजसी शासक वर्ग के लिए प्रत्यक्ष शिक्षा संस्थान की आवश्यकता पर बल किसने दिया था? बहुत अच्छा दोस्तों, सही है आपका कैप्टन वाल्टर ने, ऑप्शन सी आपका यहां पर सही रहेगा। तो दोस्तों 40 क्वेश्चन कंप्लीट हो चुके हैं। एक बार मैं आप सभी से कहना चाहता हूं कि वीडियो को लाइक और शेयर कर दें और नए साथी जो पहली बार चैनल पर आए हैं वो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। चलते हैं इकतालीस नंबर क्वेश्चन की ओर। वंशावलियों की पीढ़ी दर पीढ़ी लेखन करने वाला कौन सा वर्ग है? जागा, पुजारी, महाजन या सभी? जल्दी से कमेंट करके बताइए दोस्तों।
वंशावलियों का पीढ़ी दर पीढ़ी लेखन करने वाला कौन सा वर्ग है? जागा। ऑप्शन ए आपका सही रहेगा। चलते हैं बयालीस नंबर क्वेश्चन की ओर। मांडल का प्रसिद्ध नाहर नृत्य किस मुगल सम्राट के समय से प्रचलित है? अकबर, जहांगीर, शाहजहां, औरंगजेब। जो मांडल है उसका जो प्रसिद्ध नाहर नृत्य है वो किस मुगल मुगल सम्राट के समय से प्रचलित है दोस्तों? जल्दी से बता दे सभी। सही है आपका शाहजहां के, ऑप्शन सी सही रहेगा। चलते हैं तैंतालीस नंबर क्वेश्चन की ओर। राजस्थान में मारवाड़ सत्याग्रह दिवस कब मनाया जाता है? जल्दी से बताएं सभी साथी, मारवाड़ सत्याग्रह दिवस कब मनाया जाता है? 26 जुलाई 1942, 11 अगस्त 1942, 12 जून 1942, 23 नवंबर 1942। जल्दी से कमेंट कर दे सभी साथी तैंतालीस नंबर क्वेश्चन का। बहुत अच्छा दोस्तों, 26 जुलाई 1942 को मारवाड़ सत्याग्रह दिवस मनाया गया था और 26 जुलाई को मारवाड़ सत्याग्रह दिवस मनाया जाता है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर चौवालीस की ओर। 1930 के दशक में भरतपुर में राजनीतिक जागृति का श्रेय किसको दिया जाता है? किशनलाल जोशी को, ठाकुर देशराज को, रेवती शरण शर्मा को, युगल किशोर चतुर्वेदी को। तो किसको दिया जाता है राजनीतिक जागृति का श्रेय भरतपुर में? 1930 के दशक की बात हो रही है। बहुत अच्छा दोस्तों, किशनलाल जोशी को दिया जाता है। ऑप्शन ए आपका सही रहेगा। चलते हैं 45 नंबर क्वेश्चन की ओर। राजस्थान में राजनीतिक चेतना का सर्वप्रथम जन्मदाता था विजय सिंह पथिक, अर्जुन लाल सेठी, दामोदर दास राठी, सहसमल बोहरा। तो राजस्थान में राजनीतिक चेतना का सर्वप्रथम जन्मदाता, सबसे पहला जन्मदाता कौन था? जल्दी से कमेंट कर दे सभी साथी, राइट आंसर कमेंट करना है। और जिन साथियों ने अभी तक लाइक और शेयर नहीं किया है वो कम से कम मेरे लिए एक बार लाइक और शेयर जरूर कर दें। Right option, option D Sahasmal Bohra, option D आपका सही रहेगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 46 की ओर। हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना किसने की? फतेह सिंह ने, विजय सिंह पथिक ने, केसरी सिंह बारहट ने, ज्वाला प्रसाद शर्मा ने। हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना किसने की थी? ज्वाला प्रसाद शर्मा ने दोस्तों। ऑप्शन डी है वो आपका यहां पर क्या रहेगा? सही रहेगा दोस्तों। चलते हैं क्वेश्चन नंबर सैंतालीस की ओर। गीता प्रेस गोरखपुर की स्थापना की जयदयाल गोयनका, राम रामनिवास पोदार, लक्ष्मी निवास बजाज, मंगनी राम बांगड़। तो गीता प्रेस गोरखपुर की स्थापना किसने की थी?
बहुत अच्छा दोस्तों, सही है आपका जय दयाल गोयनका ने। ऑप्शन ए आपका सही रहेगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 48 की ओर। राजस्थान में जागीरदारी प्रथा का उन्मूलन कब किया गया? उन्नीस सौ बावन, उन्नीस सौ तिरपन, उन्नीस सौ चौपन या 1955? जागीरदारी प्रथा है उसका उन्मूलन कब किया गया था राजस्थान के अंदर? बहुत अच्छा दोस्तों, उन्नीस सौ चौपन में। ऑप्शन सी आपका सही रहेगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर उनपचास की ओर। राजस्थान में राज्य बाल अधिकार संरक्षण आयोग का गठन कब किया गया? दो जून सॉरी नौ जून 2008, 9 जून 2009, 1 जून 2009, 1 जून 2008। जल्दी से बता दें दोस्तों, राज्य बाल अधिकार संरक्षण आयोग का गठन कब किया गया? बहुत अच्छा दोस्तों, सही है, 9 जून 2009 को गठन किया गया था राज्य बाल अधिकार संरक्षण आयोग का। चलते हैं 50 नंबर क्वेश्चन की ओर। राज्य सरकार द्वारा राज्य स्तरीय मेला प्राधिकरण का गठन किसकी अध्यक्षता में किया गया? मुख्यमंत्री, पर्यटन सचिव, पर्यटन मंत्री, मुख्य कार्यकारी अधिकारी। तो बात हो रही है राज्य स्तरीय मेला प्राधिकरण का गठन किसकी अध्यक्षता में किया है? बहुत अच्छा, पर्यटन मंत्री की अध्यक्षता में किया दोस्तों। चलते हैं क्वेश्चन नंबर इक्यावन की ओर। केंद्र केंद्र द्वारा केंद्र सरकार द्वारा ग्राम सभाओं को अधिकार देने के कार्यक्रम में तीव्रता लाने के उद्देश्य से किस वर्ष को ग्राम सभा वर्ष घोषित किया गया? उन्नीस सौ बानवे तिरानवे को, उन्नीस सौ पंचानवे छियानवे को, उन्नीस सौ निन्यानवे दो हजार को, दो हजार एक दो को। जल्दी से कमेंट करके बता दे सभी साथी। बहुत अच्छा दोस्तों, सही रहेगा उन्नीस सौ निन्यानवे दो हजार, ऑप्शन सी आपका। चलते हैं बावन नंबर क्वेश्चन की ओर। भारतीय बकरी अनुसंधान संस्थान कहां स्थित है? सिलोन हिमाचल प्रदेश, बीकानेर राजस्थान, करनाल हरियाणा, फतेह मथुरा। तो बात किसकी हो रही है? भारतीय बकरी अनुसंधान संस्थान कहां स्थित है दोस्तों? बहुत अच्छा दोस्तों, ऑप्शन डी सही रहेगा, फतेह मथुरा में। चलते हैं क्वेश्चन नंबर तिरपन की ओर। राज्य का एकमात्र दुग्ध विज्ञान महाविद्यालय कहां स्थापित किया गया है? जयपुर, बाड़मेर, उदयपुर या जोधपुर? एकमात्र दुग्ध विज्ञान महाविद्यालय है वो कहां स्थापित किया गया है?
सही रहेगा ऑप्शन सी उदयपुर में। कहां स्थापित किया गया है? उदयपुर में। दुग्ध विज्ञान महाविद्यालय उदयपुर में स्थापित किया गया है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर चौपन की ओर। राजस्थान में भारत के कुल कृषि क्षेत्रफल का लगभग कितना प्रतिशत है? यह क्वेश्चन भी हमारा क्विजू के अंदर आया हुआ है क्वेश्चन दोस्तों, तो जल्दी से कमेंट कर दे चौपन नंबर क्वेश्चन का। नौ प्रतिशत, इक्कीस प्रतिशत, ग्यारह प्रतिशत, तेरह प्रतिशत। राजस्थान में भारत के कुल कृषि क्षेत्रफल का लगभग कितना प्रतिशत क्षेत्रफल है दोस्तों? बहुत अच्छा दोस्तों, सही रहेगा आपका ऑप्शन सी ग्यारह प्रतिशत। ऑप्शन सी है वो आपका सही रहेगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर पचपन की ओर। राजस्थान में गंवार के लिए कृषि निर्यात जोन निम्न में से किन जिलों में बनाए गए हैं? जयपुर चूरू, जोधपुर गंगानगर, जोधपुर चूरू, बीकानेर चूरू। तो राजस्थान में गंवार के लिए कृषि कृषि निर्यात जोन किन जिलों में बनाए गए हैं? बहुत अच्छा दोस्तों, सही है आपका जोधपुर और गंगानगर जिलों में दोस्तों। तो दोस्तों पांच क्वेश्चन शेष बचे हैं, एक बार जल्दी से सभी साथियों से मैं निवेदन करता हूं कि शेयर करो, नए साथी आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करो और एक बार इस वीडियो की लिंक को शेयर कर दो। रेगुलर रात नौ बजे हमारी राजस्थान जीके की क्विज इसी प्रकार चलती रहती है। चलते हैं छप्पन नंबर क्वेश्चन की ओर। गुड्डा सिंचाई परियोजना किस जिले में है? कोटा, बारा, झालावाड़ या बूंदी? बात हो रही है गुड्डा सिंचाई परियोजना किस जिले में है, तो किस जिले में है दोस्तों? बूंदी जिले में। ऑप्शन डी आपका सही रहेगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर सत्तावन की ओर। राज्य में प्रथम सहकारी उपभोक्ता भंडार का गठन कहां किया गया था? प्रथम सहकारी उपभोक्ता भंडार का गठन कहां किया गया था राजस्थान में? अलवर में, जयपुर में, कोटा में, अजमेर में। जल्दी से सत्तावन नंबर क्वेश्चन का कमेंट करके बताइए। तो प्रथम सहकारी उपभोक्ता भंडार का गठन राजस्थान में किया गया था अजमेर के अंदर दोस्तों। ऑप्शन नंबर डी आपका सही रहेगा। चलते हैं अट्ठावन नंबर क्वेश्चन की ओर। राजस्थान राज्य सहकारी उपभोक्ता संघ की स्थापना कब व कहां की गई? 27 मार्च उन्नीस सौ चौसठ जयपुर, 1 अप्रैल उन्नीस सौ पैंसठ भरतपुर, 1 अप्रैल उन्नीस सौ पैंसठ अलवर, 27 मार्च उन्नीस सौ पैंसठ अजमेर। जल्दी से कमेंट करके बताइए दोस्तों अट्ठाईस नंबर का।
तो राजस्थान राज्य सहकारी उपभोक्ता संघ की स्थापना कब व कहां की गई? कब व कहां की गई? कहां की गई थी? 27 मार्च 1964 को जयपुर में। ऑप्शन ए आपका सही रहेगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर उनसाठ की ओर। अन्नवृष्टि जनित अकाल को राजस्थान में क्या माना जाता है? स्थायी पहुना, दुर्भिक्ष, दुष्काल, अकाल। अनावृष्टि जनित काल, अनावृष्टि जनित का अकाल है उसको राजस्थान में क्या माना जाता है? और दोस्तों उनसाठ क्वेश्चन, एक क्वेश्चन हमारा सेंस बचा है, जल्दी से कमेंट करके बताइए कैसी लगी आज की क्विज आपको, कितने प्रतिशत क्वेश्चन आपके सही हुए वो भी कमेंट करते रहे हैं दोस्तों। और दोस्तों प्रतिदिन की क्विज के क्वेश्चन आप अपनी नोटबुक में नोट करते जाएं। हर एक साथी से एक निवेदन करता हूं कि इस वीडियो को आप कम से कम 10 साथियों तक पहुंचाने का कष्ट जरूर करें। प्रतिदिन एक साथी को हमारे साथ चैनल पर जोड़ने का कष्ट करें। क्वेश्चन उनसाठ का राइट आंसर रहेगा स्थायी पहुना दोस्तों, राइट आंसर ऑप्शन ए रहेगा। चलते हैं अंतिम क्वेश्चन 60 की ओर। सरबता किसे कहते हैं? प्रीतम निवास जयपुर, माधो निवास जयपुर, सर्वोत्तभद्र महल जयपुर, जय निवास उद्यान जयपुर। तो सरबता किसे कहते हैं? जल्दी से कमेंट करके बता दो। और दोस्तों फिर एक बार आपसे निवेदन, आपसे आग्रह, शेयर करो, लाइक करो, नए साथी चैनल को सब्सक्राइब करो। क्वेश्चन 60 ऑप्शन सी आपका सही रहेगा, सर्वतोभद्र महल। दोस्तों आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद लाइव टेस्ट में भाग लेने के लिए। अधिक से अधिक शेयर करके चैनल का सपोर्ट करें। आप सभी को शुभ रात्रि। जय हिंद, जय भारत।